स्मृति जी, 2014 से पहले और 2014 के बाद के भारत में फर्क क्या है?
2014 से पहले विशेषतः Congress की सरकार में परिवार ही सरकार का केंद्र बिंदु था। परिवार का विकास सरकार की सबसे बड़ी प्राथमिकता थी और उस परिवार का नाम है गांधी खानदान। 2014 के बाद देश को रिमोट से मुक्ति मिली और प्रधान सेवक की सेवा मिली। यही राजनीति का सबसे बड़ा बदलाव हमारे देश में देखने को मिला।
लेकिन Rahul Gandhi तो कह रहे हैं कि ये सरकार देश को बहुत पीछे ले गई।
क्या 11 करोड़ गरीबों के लिए और गरीब परिवारों के लिए टॉयलेट बनाना देश को पीछे ले जाना है? क्या 4 करोड़ गरीब परिवारों को जीवन में पहली बार घर मुहैया कराना देश को पीछे ले जाना है? क्या 45 करोड़ हिंदुस्तानियों को बैंक का खाता दिलवाना देश को पीछे ले जाना है? क्या मार्स मिशन को महिलाओं द्वारा संचालित करना देश को पीछे ले जाना है? क्या विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाना देश को पीछे ले जाना है? क्या 220 करोड़ वैक्सीन की डोज मुफ्त देश को दिलवाना देश को पीछे ले जाना है? क्या 80 करोड़ नागरिकों को ढाई साल तक मुफ्त में राशन देना देश को पीछे ले जाना है? क्या 11 करोड़ किसानों को 6000 रुपये सालाना बैंक के खाते में पैसा पहुंचाना देश को पीछे ले जाना है? क्या वंदे भारत एक्सप्रेस का चलाना देश को पीछे ले जाना है? क्या 20 शहरों में मेट्रो का निर्माण करना देश को पीछे ले जाना है? क्या यूक्रेन और रशिया के युद्ध को विराम देकर सुरक्षित भारतीयों को घर ले जाना देश को पीछे ले जाना है?
स्मृति जी, आपने कहा पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत इस वक्त में। Rahul Gandhi कह रहे हैं कि 70 साल में जो उन्होंने शासन किया, आपको ऐसी मजबूत आधार दे दिया जिसकी वजह से व्यवस्था, अर्थव्यवस्था पांचवें नंबर पर पहुंच गई है।
मैं इतना ही कहूंगी कि अगर इतना मजबूत उनका आधार था तो अर्थव्यवस्था पांचवें पायदान पर तब क्यों नहीं पहुंची जब उनकी सरकार थी? 11 करोड़ टॉयलेट्स तब क्यों नहीं बने जब उनकी सरकार थी? धारा 370 तब क्यों नहीं हटी जब उनकी सरकार थी? राम मंदिर का निर्माण क्यों नहीं हुआ जब उनकी सरकार थी? वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन तब क्यों नहीं बन रही थी जब उनकी सरकार थी? जल जीवन मिशन के अंतर्गत 11 करोड़ परिवारों को जीवन में पहली बार नल से जल देना तब संभव क्यों नहीं हुआ जब उनकी सरकार थी? देश में आज़ादी के बाद 14 तक सिर्फ 74 ही एयरपोर्ट्स थे, 14 से लेकर 23 तक 74 और एयरपोर्ट्स का बन जाना ये तब संभव क्यों नहीं हुआ जब उनकी सरकार थी? और सरकार की संभावनाएं राष्ट्रीय स्तर पर तो छोड़िए, राहुल जी अगर खुदा ना खास्ता आपका ये कार्यक्रम देख रहे हो तो उनसे पूछिए, अमेठी में खाद की पहली रैक तब उतारी गई जब Smriti Irani ने कोशिश की। जो अपनी अपनी लोकसभा क्षेत्र में खाद की एक रैक ना उतार पाए वो देश की संभावनाओं पर मुक्त चिंतन नहीं करे तो बेहतर है।
देश में नौ साल में बहुत सारे बदलाव देखने को मिले स्मृति जी। चार साल में अमेठी में क्या क्या बदलाव देखने को मिले?
सर, चार साल पहले अमेठी में कलेक्टर का ऑफिस नहीं था। चार साल पहले अमेठी में फायर स्टेशन नहीं था। चार साल पहले अमेठी में 80 परसेंट लोगों के पास टॉयलेट नहीं था। चार साल पहले अमेठी में लोगों के पास मनरेगा की सुविधा पूर्ण रूप से नहीं थी। चार साल पहले अमेठी में डायलिसिस सेंटर नहीं था। चार साल पहले अमेठी में सॉइल टेस्टिंग लैब नहीं था। चार साल पहले अमेठी में कृषि विज्ञान केंद्र नहीं था। चार साल पहले अमेठी में आयुष का केंद्र नहीं था। चार साल पहले अमेठी में पासपोर्ट सेवा केंद्र नहीं था। चार साल पहले अमेठी में किसान को छः हज़ार रुपये बैंक के खाते में नहीं मिलता था। चार साल पहले विशेष ट्रेन नहीं चलाई जाती थी ताकि अमेठी का चावल बांग्लादेश में एक्सपोर्ट किया जा सके। चार साल पहले अमेठी को कोई भी एक्सप्रेसवे जोड़ती नहीं थी। चार साल पहले अमेठी में फुर्सतगंज में जनता के लिए हवाई अड्डा उड़ान का नहीं था। ये सब अमेठी में कृपा है राहुल जी की जो अमेठी से चले गए। अब अमेठी में मोदी सरकार की वजह से संभव हुआ है।
वो अमेठी से तो गए, लेकिन अभी फिलहाल अमेरिका पहुंच गए हैं और वहां वो मोहब्बत की दुकान खोलने वाले हैं।
मैं उनको कितनी मोहब्बत है देश से वो तब देख चुकी हूँ जब दिल्ली की सड़कों में उन्होंने भारत के टुकड़े होने का नारा दिया था। उन्हें देश से कितनी मोहब्बत है वो तब देख चुकी हूँ जब उन्होंने हिंदुस्तान की सेना से प्रमाण मांगा था, जब हिंदुस्तान की सेना ने और वायुसेना ने पाकिस्तान पर आक्रमण किया था आतंकी कैंपों को ढेर करने के लिए। मैं देश के प्रति उनकी मोहब्बत देख चुकी हूँ जब वो चीन के एम्बेसडर से देश के खिलाफ विवरण ले रहे थे। मैं देश के प्रति उनकी मोहब्बत देख चुकी हूँ जब वो हिंदुओं को आतंकवादी कह रहे थे। मैं देश के प्रति उनकी मोहब्बत देख चुकी हूँ जब वो विदेशी वैक्सीन चाह रहे थे और हिंदुस्तान में बने वैक्सीन का बहिष्कार कर रहे थे। Rahul Gandhi को देश से कितनी मोहब्बत है ये हम सब जानते हैं।
लेकिन स्मृति जी, एक सवाल तो बनता है, इस नौ साल में आपके साथ विपक्ष क्यों नहीं खड़ा हो पा रहा?
आखिरी सवाल बनता है भाई साहब, क्योंकि विपक्ष का काम है विरोध करना।
अभी हाल फिलहाल पर
हमारे साथ खड़ा होता तो हम भी विपक्ष में होते भाई साहब। और Rahul Gandhi, गांधी खानदान सिर्फ गांधी खानदान के साथ खड़ा होता है, देश के साथ नहीं। हम देश के साथ खड़े हैं, इसीलिए गांधी खानदान विपक्ष में है।
कम से कम संसद नया जो भवन बना था उसमें तो विपक्ष आपके साथ खड़ा हो सकता था, उसमें क्या सरकार कोशिश नहीं कर पाई उनको साथ लाने में?
देखिए, सरकार का काम है संसद भवन का निर्माण कर देश को समर्पित करना। सरकार Rahul Gandhi, सोनिया गांधी और प्रियंका वाड्रा की बेबी सिटर नहीं है। और बहिष्कार उन्होंने संसद का किया जो मोदी का भवन नहीं है, देश के नागरिक का भवन है। जो देश के नागरिकों के भवन का अपमान करते हैं, उन्हें देश से कितनी मोहब्बत है या भली भांति समझते हैं। लेकिन जाते जाते मेरा सवाल यह है, जिस संसद का बहिष्कार किया उन्होंने, उसमें आने वाले सेशन में पग नहीं धरेंगे क्या?